Get your ticket to your dream career. Join IIMT University, which offers courses in engineering, pharmacy, law, management, mass communication, hospitality management, nursing and paramedical and other professional courses. O-Pocket, Ganga Nagar, Mavana Road, Mirat. नमस्कार, आप देख रहे हैं Fastby.tv वेब सिरीज, मिर्जा पुर के कालिन भहिया का नाम तो आपने सुना ही होगा. वेब सिरीज का कुख्याद था, लेकिन आज आपको वास्तिक ऐसे कुख्याद से मिलवाया जा रहा है, जिसका तमंचों का ववापार दूर दूर तक फैला हुआ है. वेब डीलर के माध्यम से इस काले धंदे को बढ़ाने में लगा था. तमंचा हो या फिर पिस्टल दिये गए दाम के हिसाब से यह ग्रहा को उपलब्द करा रहा था. इसको ख्याद का नाम है शफीक उफ सफीकुदीन उफ फॉजी. पुलिस चापे बारी में करीब तेर्ड सो तमंचे वे 32 बोर पिस्टल बरामत की गई हैं. कुल मिलाकर गिरहों के आठ लोगों को गिर्पतार किया गया है. मेरट पुलिस और स्टेफ की सांजा चापे मारी में शफीक निवासी होली चौक मलियाना तबरेज निवासी इरा गार्डन इसरार ग्राम राधना भावेंद्र उफ गुल्लू निवासी फत्य उल्लापूर मेरट फारुक निवासी सालिमार गार्डन मेरट अली हसन निवासी हुमाईयो नगर लिसाडिकेट मेरट आकेल निव के वरिष पुलिस अधिर्जक अजय साहनी ने इस धर पकड़ कर खुलासा करते हुए मीडिया को यह जानकारी दे चुनाओं के अधिसूचना जारी होने के बाद जो अवैध धत्यानों के खिलाब कारवाई के एकरम में STF की टीम और मेरट पुलिस की टीम ने COSTF बिर्जेश के नित्यतों में एक शापा वारा ओरेट टीपी नगर में हुई जहां पर एक फैक्टरी पकड़ी गई जो बहुत ही आधुनिक तरीके थी और बड़े पैमाने पर वहाँ वेपन बनाय जा रहे थे वहाँ से भारी मात्रा में फैक्टरी और बने पिस्टल और बाकी वेपन बरामत किये गए इसी करम में उनसे पूस्ताज के आगे ब्रह्मपूरी थाना चेतर में सी उस्टी एफ वहाँ की पुलिस और एस्पी सिटी इन लोगों ने रेट करी वहाँ से भारी मात्रा में वेपन बरामत हुए और दो अभी पूस्तार हुए इसके बाद इनके सूचना प्राप्त होई उसक्रम में एक लिशाडी गेर थाना चेतर में दविश्ट दी गई ज इस प्रकार से कुल आठ अब्युक्तों को गिरफतार किया गया और 133 पिश्टल और कंट्री में पिश्टल ओनिया बंदूखे ये सारी हैक्टरी का बहुत सारा सामान दो फैक्टरियों का जिसमें से एक फैक्टरी लिशाडी गेट में और एक सुरू में जो प्रभ में प् बाट दिया गया है इस खबर में आज इतना ही आप देखते हैं फस्टवाइट टीवे नमस्कार